फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? चलिए आज बालों के लिए बहुत अच्छा आलू का पैक लाई हूँ, जो आपके बालों के लिए लंबा, स्मूथ तथा काला बनाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दो तीन आलू ले लीजिए, उसको अच्छी तरह धो लीजिए, फिर उसको छील लीजिए। छीलने के बाद इसके आलू के छोटे छोटे पीस कर लीजिए और ग्राइंडर से काट लीजिए। ग्राइंडर से काटने के बाद अच्छी तरह पीस लीजिए। पीसने के बाद इसको आप अपने बालों में लगाइए। पहले कॉम कर लीजिए, कंघी कर लीजिए, उसके बाद आप अपने बालों में लगाइए और इसको तीस मिनट के लिए छोड़ दीजिए। इससे आपके बाल बहुत अच्छे शाइनिंग हो जाएँगे तथा आपके बाल मज़बूत हो जाएँगे। आलू का यूज़ आप ऐसे भी कर सकते हैं, जैसे आलू को दो तीन आलू ले लीजिए, उसको धो लीजिए, धोने के बाद उसके छिलके छीलिए और एक गर्म पानी करने रख दीजिए। गर्म पानी में आलू के छिलके को डालिए और उसको दस पंद्रह मिनट तक उबालिए। उसके बाद क्या है, इसको ग्राइंडर में पीस लीजिए। ग्राइंडर में पीसने के बाद आप अपने बालों में लगा लीजिए। इससे भी बाल आपके बहुत मज़बूत होंगे, क्योंकि इसमें vitamin A, vitamin B, vitamin C पाया जाता है, पोटेशियम, जिंक, पोटे और वो क्या है, आयरन पाया जाता है, जो अपने बालों के लिए बहुत फ़ायदा करता है, जिससे बाल मज़बूत होंगे, घने होंगे, काले होंगे। तो आप आलू का यूज़ ऐसे भी कर सकते हैं। और आलू का यूज़ जो सबसे अच्छा है कि आलू को आप पीस लीजिए और पीसने के बाद एक चम्मच aloveera jel मिला लीजिए। aloveera jel मिलाने के बाद आप बालों को अच्छे से बालों में लगाइए और तीस मिनट के लिए छोड़ दीजिए। इसके बाद शैम्पू कर लीजिए। आप इसको सप्ताह में दो से या तीन बार करेंगे तो आपको एक महीने के अंदर रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। आप एक बार ज़रूर यूज करिएगा, ये अपने बालों के लिए बहुत फ़ायदा करता है और साथ में ये अपने बालों को मजबूत तथा ग्रोथ ग्रोथ करने के लिए मदद करता है, जो बहुत फ़ायदा करता है। आप आलू का यूज़ दही के साथ भी कर सकते हैं कि आलू का पेस्ट बना के उसमें दो तीन चम्मच दही मिला लीजिए और अपने बालों में लगा लीजिए। इससे रूसी नहीं होती है। रूसी की जगह आप दही की जगह नींबू भी यूज कर सकते हैं। तो आलू और नींबू का यूज़ भी कर सकते हैं, जो अपने बालों के लिए मजबूती प्रदान करता है, एक तरह से ब्लीच करता है, तो उससे रूसी भी नहीं होगी। तो आप इसको नींबू के साथ भी यूज कर सकते हैं और आप शहद के साथ भी इसको यूज कर सकते हैं। शहद भी इसमें मॉइस्चराइजर टाइप का रहता है, वो अपने बाल को शाइनिंग और स्मूथ बनाएगा। तो आप इस आलू को पीस लीजिए ग्राइंडर से, उसके जो उसको छान लीजिए। छानने के बाद उसमें शहद दो चम्मच मिलाइए और अपने बालों में लगा लीजिए और तीस मिनट लगाने के बाद आप शैम्पू कर लीजिए। देखिएगा आपके बाल शाइनिंग और बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाएँगे। तो आप इसको वीक में एक या दो बार कर सकते हैं। इसको एक महीने तक ज़रूर यूज करिए, आपको कुछ बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। और प्लीज़ पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक तथा कमेंट करके बताइएगा आपको कैसा लगा।